वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें jansatta.com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
नमस्कार, मैं महागुरु गौरव आप सभी को नए वर्ष 2021 की हार्दिक शुभकामनाएं। नए साल को लेकर हर व्यक्ति के मन में नए सवाल आते हैं कि नव वर्ष में उसका कैरियर, बिजनेस, आर्थिक स्थिति, पारिवारिक जीवन, वैवाहिक जीवन, प्रेम संबंध और सेहत, बच्चों से रिलेटेड चीजें कैसी रहेंगी। इन सभी सवालों का जवाब देने के लिए इंसान जो है एस्ट्रोलॉजर द्वारा दिए गए वार्षिक राशिफल की मदद लेते हैं। बात करते हैं कन्या राशिफल 2021 के बारे में। कन्या राशि के जो स्वामी हैं वो बुध हैं और बुध ग्रह इसी राशि में उच्च के होते हैं। कन्या राशि पृथ्वी तत्व राशि है, जिससे ये लोग थोड़ा सा रूढ़िवादी होते हैं। ऐसे जातक अपने परिवार के प्रति समर्पित और सेवा भाव में माहिर भी होते हैं। कन्या राशि वालों के लिए तृतीय भाव में इस वर्ष केतु और नौवें भाव में राहु का गोचर रहेगा। इस साल कन्या राशि के जातकों के लिए उनकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर रहेगी। साल के मध्य में जमीन और घर का खरीदना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। संपत्ति में इजाफा रहेगा, व्यापार में मुनाफा रहेगा। कई सालों से अटका हुआ धन मिलने से आपकी आर्थिक स्थिति और भी अच्छी हो जाएगी। अक्टूबर के महीने में आर्थिक लाभ के अच्छे योग बनते हैं, लेकिन आपको खर्चों पर भी नियंत्रित रखना है। कार्यस्थल में आपके नए लोगों से मुलाकात होने से आपका नाम बनेगा। किसी बड़े प्रोजेक्ट के मिलने से कार्य में बढ़ोतरी होगी। नए उन्नति के अवसर भी प्राप्त होंगे। वर्ष के मध्य में कोई नया कार्य नहीं करना है। इस अवधि में आपको हानि हो सकती है। जो लोग जॉब कर रहे हैं उनको इस साल कार्यों को लेकर कुछ नई चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है। परिवार के हिसाब से पारिवारिक जीवन जो है इस साल बेहतर रहेगा। यदि सदस्यों के बीच में कुछ मतभेद और खटास चल रही है तो इस वर्ष आपका आपसी प्रेम बढ़ेगा। वर्ष के अंत में परिवार में कुछ धार्मिक आयोजन होने की भी संभावना है। वैवाहिक लोगों के लिए साल मधुर संबंधों की शुरुआत के साथ शुरू होगा, परंतु साल के मध्य में आपसी तनाव हो सकता है, जिससे आपकी मानसिक जो तनाव है वो बना रहेगा। वर्ष के अंत में आपसी रिश्तों में तालमेल बढ़ेगा, रिश्तों में मिठास आएगी। स्वास्थ्य के हिसाब से वर्ष मिला जुला रहेगा, लेकिन वर्ष के मध्य में आपको स्वास्थ्य के लिए सावधानी बरतने की जरूरत पड़ेगी। वर्ष 2021 आपके लिए शुभ कार्य और मंगलमय रहे।